नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। और अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है, राजस्थान की भजनलाल सरकार में उनतीस MLA बन सकते हैं मंत्री। इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी राजस्थान सरकार 2023 का मंत्रिमंडल क्या रहने वाला है। इस वीडियो में जो संभावित मंत्री बन सकते हैं वो आपको बताएंगे। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और प्रेमचंद्र बैरवा 15 दिसंबर यानी कि आज जयपुर के अल्बर्ट हॉल के सामने आयोजित समारोह में पद की शपथ लेंगे। सीएम चुनने के चौंकाने वाले फैसले के बाद अब राजस्थान में यह चर्चा है कि कौन से विधायकों को मंत्री बनाया जा सकता है। अब की बार भजनलाल सरकार के कैबिनेट की तस्वीर कैसी होगी। राजस्थान दोस्तों बता दें कि Rajasthan Cabinet मंत्री 2023 को लेकर सर्वे किया और जिसमें विधायकों की उम्र, वरिष्ठता, संघ की से नज़दीकी, छवि, शिक्षा समेत कई बिंदुओं को ध्यान में रखकर विभिन्न वर्गों से बात की तो उनकी मंत्री बनने में मंत्रालय मिल सकने का अनुमान सामने आया है। यहाँ पर आपको बता दें कि भजनलाल शर्मा विधायक सांगानेर, इनको मुख्यमंत्री बता बना दिया है, आप सभी को पता है। और इनके साथ ही कार्मिक विभाग व डीपीआर इनके पास होगा। वहीं दिया कुमारी जो कि विद्याधर नगर से ये विधायक हैं, इनको उप मुख्यमंत्री बनाया है और इनको गृह विभाग सौंपा जा सकता है। वहीं साथ ही बता दें प्रेमचंद बैरवा जो कि दूदू से विधायक हैं, इन्हें भी उप मुख्यमंत्री बनाया है। वह सार्वजनिक निर्माण विभाग मंत्री पद इन्हें मिल सकता है। वहीं दोस्तों अब हम बात करें डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा की, तो ये सवाई माधोपुर से विधायक हैं और इन्हें चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री बनाया जा सकता है, जो कि संभावित है। वहीं मदन दिलावर है जो कि इन्हें समाज कल्याण विभाग मंत्री बनाया जा सकता है, ये विधायक हैं रामगंज मंडी से। जोगेश्वर गर्ग हैं, विधायक जालोर से हैं, इन्हें शिक्षा मंत्री बनाया जा सकता है। सिद्धि कुमारी विधायक बीकानेर से हैं और इन्हें पर्यटन विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं साथ ही बता दें कि महंत प्रतापपुरी जो कि पोकरण से विधायक हैं, इन्हें देवस्थान विभाग एवं गोपालन विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। पुष्पेंद्र सिंह राणावत विधायक बाली से हैं, इन्हें ऊर्जा विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। अजय सिंह किलिक जो कि विधायक डेगाना से हैं, सहकारिता सहकारिता विभाग से मंत्री बनाया जा सकता है। झाबर सिंह खर्रा हैं जो कि विधायक श्री माधोपुर से हैं, इन्हें कृषि एवं पशुपालन विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। भैराराम सियोल हैं विधायक ओसियां से, जिन्हें ग्रामीण एवं पंचायत राज मंत्री बनाया जा सकता है। संजय शर्मा विधायक अलवर शहर से हैं, जिन्हें जल संसाधन एवं सिंचाई विभाग में मंत्री बनाया जा सकता है। प्रताप सिंह भी हैं जो कि विधायक बाराछबड़ा से हैं, इन्हें नगरीय विकास विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। बाबा बालकनाथ जी हैं जो कि विधायक अलवर के तिजारा से हैं, इन्हें वन एवं पर्यावरण विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। हीरालाल नागर हैं जो कि विधायक सांगोद से हैं, इन्हें खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। शत्रुघ्न गौतम हैं, केकड़ी से विधायक हैं, इन्हें खान एवं पेट्रोलियम मंत्री बनाया जा सकता है। जवाहर सिंह बेडम जो कि विधायक नंगर से हैं, इन्हें कानून मंत्री बनाया जा सकता है। फूल सिंह मीणा विधायक उदयपुर ग्रामीण से हैं, जिन्हें जनजाति क्षेत्रीय विभाग मंत्री बनाया जा सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, ये तो थे जो मैंने अभी बताए आपको, ये थे तो दोस्तों Rajasthan Cabinet मंत्री संभावित। अब मैं आपको बता देता हूँ राजस्थान राज्य मंत्री जो कि संभावित हैं। शैलेश सिंह विधायक डी कुमेर से इन्हें चिकित्सा एवं स्वास्थ्य राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। जितेंद्र गोठवाल विधायक खंडार से, जिन्हें समाज कल्याण विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। मंजू बागमार विधायक ये जायल से हैं, इन्हें शिक्षा विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं दीप्ति किरण माहेश्वरी है, इन्हें विधायक राजसमंद खेल एवं युवा मामलात राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। उदयलाल भडाना है विधायक मांडल से, इन्हें ऊर्जा विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। नौक्षम चौधरी हैं विधायक कामा से हैं, इन्हें अल्पसंख्यक मामलात राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। सुमित गोदारा हैं, ये लूणकरणसर से विधायक हैं बीकानेर के, तो यहाँ पर इन्हें श्रम विभाग एवं कृषि एवं पशुपालन राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। ताराचंद जैन हैं विधायक उदयपुर से हैं, इन्हें वन एवं पर्यावरण विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। हंसराज पटेल जी हैं, इन्हें विधायक कोटपुतली कोटपुतली से हैं ये, और इन्हें परिवहन विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं जेठानंद व्यास जी हैं, इन्हें ये विधायक हैं बीकानेर पश्चिम से, तो इन्हें आपदा प्रबंधन एवं राहत राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं दोस्तों हम लास्ट एंड फाइनल बात करते हैं हेमंत मीणा की, तो हेमंत मीणा ये विधायक प्रतापगढ़ से हैं, जिन्हें जनजाति क्षेत्रीय विभाग राज्य मंत्री बनाया जा सकता है। जल्द ही दोस्तों हम आपको लिस्ट अपडेट कर देंगे। हर अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। किस राज्य और कहां से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।